बिस्मिल्ला रभ्म रहीम, dear students, अस्लाम रेकों, आज concrete technology and RCC design, civil 354 का आज आमारा पांच्वा प्रेक्टिकल है, प्रेक्टिकल कंप्रेशन टेस्ट आप सीमट, सीमट में तबाव की ताकत मालूम करना, इसके बारे में प्रेक्टिकल करेंगे, इसका इसमें जो equipment सिस्टमाल किया जाते हैं, उसमें balance, scale, cube mode, travel, candy, steel pant, tagari, cement, sand, red, पानी, container, बरतन, इसमें आपने मिक्सिंग कर दी है, compression testing machine, दबाव की ताकत मालूम करने के लिए, machine का इसके इस्ट करने का मकसद क्या है, कि concrete क्यों सीमट हम बनाएंगे, सीमट में दबाव की ताकत मालूम करना, त्रिकाकार कुछ यू होगा, कि हमने, सीमट और रेट की निस्बत, one ratio three, एक इस्सा सीमट का, और तीन इस्से रेट के इस्तिमाल करने हैं, फर्द करेंगे, अगर हम सो ग्राम, सीमट लेते हैं, 100 ग्राम सीमट लेते हैं, तो इसमें अबने पानी कि नहीं डाला है, सीमट के लिहास है, water सीमट रेशो, सीमट रेशो, पानी की ताक करेंगे, कि 100 ग्राम अगर हमने सीमट लेनी है, तो इसमें, स्पेस्फिकेशन हमारे पास है, इसकी पॉइंट जीरो फाइव, आपने वाटर सीमट लेनी है, कि 100 को मल्टिप्लाइ करेंगे, जीरो फाइट पाइव के साथ, तो जो हमारे पास मिड़ा आएगी, वह मिली लीटर में पानी की मिड़ा रहेगी, इसमें अबने इतना पानी डालना है, उसके बात इसको प्रापर मिक्स करेंगे, मिकसिंग करें। इसके दो बाई दोू के क्यों ब बहरा है यह कि और इसको अधिया तीन लेल में तेकर ऑड़ और हर ले में 6 तरह में अफार हुआ इसमें यह मतर म Druyn कर रिए घिया हम इसके अधर भर राज को बया है की हरी छुद कर देंग को ऊपन कर देंगे इस डियाई नार की नार कि ंवार जार है अगर का अधर को पैसा अधर कंग कर दे लाद का नो मुल्ड बनने के हैं बां स्टोभतर हो एक व्ड़का है कि आनोम को है तिक के लिए तीम को साधिन के लिए और तीम को 28 देज के लिए रखा लिए मोल्ड जब यह पुरा रियाता है उसके बाद हम कमरेशिंग टेस्टिंग मुशीन के लिए को टेस्ट करते हैं इनकी दबाओ की ताकत देखते हैं कि हमारी जो स्पैसिफिकेशन लिमन के मताबिक है वो इसकी करते ही ठीक है लिए शीमट इसकी दबाओ के ताक तरह बर्दाश कर सकती है एक अबने पूर है तो अभी आम प्रेक्टिकर की तरह बढ़ते हैं अब हम इसकी रिजू के साथ हमने सेमट का पार्टरिब नागे सेंपल हमने ले लिए 100 गराम सेमट और 300 ग्राम आमने रेज का अभी आम इसको इसके अंदर पानी डालकर आम इसको विक्स करेंगे यह अबने पानी डाल दिया और अभी इसकी अबने विक्सिंग स्कार्ट करता है लक्सिंग करने के बाद आमने एक इस मसाले को मुखर के अंदर तीन लेयर में परना है तंपी कराट के दिए हैं हम इसकी तंपी कर दी है इसकी तरह दूसरी लेयर तंपी कर दूसरी लेयर तंपी कर दूसरी लेयर तंपी कर दूसरी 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 तीसरी लेर सिर्फ किसी लेर से बढ़ें किसी लेर बढ़ें के बाद तरिका कार होई है कि आप लेर राड़ी करनी है उसी तरह जाद रहे हैं कि जब आप लाड़ी कर रहे हों तो एक लेर से दूसी लेर इस्टा भी नहीं होई चाहिए पहले वजी आपने लेप नहीं है वह स्मेश का नहीं है जाए एक्स्टाम दिये ज्वैल के साथ इसकों रोभ करने ने इसकों रोभ करने ने कि आप इस तरीके से साफ़ करें वोल्ड को कि आप इस मोल्ड की कास्टिंग होगी कि यह मोल्डा 24 गेंटर के बाद इसको बारा पलेंगे पस्से क्यूब निकार कर पालिमेट रखेंगे कि इसी तरह आपने नौ मोल्ड बने तीन को तीन को साथ दिन के लिए और तीन को अठाइस दिन के लिए पाई रखेंगे और उसके बाद जाब क्यूरिंग का टैन्म बुरा हो जाए तो इस को पने कंप्रेशन टेस्टिंग मुशीन में रखकर इन मोल्ड का आपने इनकी दब पर लिए और इन्शाला नेक्स्ट अगले प्रेक्रिकल करेंगे अलावाश्युक्त